YouTube channel Job Alert Guru में। और आज का हमारा वीडियो है भामाशाह डिजिटल परिवार योजना के तहत अगर आपको पहली या फिर दूसरी किस्त नहीं मिली तो वो क्यों नहीं मिली, हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। आप अपनी पहली किस्त और दूसरी किस्त है हजार रुपए किस तरह से ले सकते हैं। आपके Jio मोबाइल में कौन सा ऐप इंस्टॉल करना होगा, अगर आपके पास Jio मोबाइल नहीं है तो एंड्रॉयड मोबाइल है उसमें कौन सा ऐप इंस्टॉल करना होगा, और साथ में आपको बताएंगे कि एसएसओ आईडी के क्या फायदे हैं, आप एसएसओ आईडी से कौन-कौन से कार्य अपने कर सकते हैं ऑनलाइन, आपके भामाशाह में मुखिया के जो मोबाइल नंबर है वो ऑटोमेटिक अपडेट कैसे होंगे जियो वाले, तो हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताएंगे। दोस्तों अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि इसी प्रकार के लेटेस्ट वीडियो आपको मिलते रहें, और इस वीडियो को लाइक करें। तो आइए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं भामाशाह डिजिटल परिवार योजना में जुड़ने के लिए आपके पास आपका परिवार का भामाशाह कार्ड होना जरूरी है। अगर आपके पास भामाशाह कार्ड नहीं है ओरिजिनल, अगर आपके पास स्लिप है तो भी आप इस योजना में जुड़ सकते हैं, लाभ ले सकते हैं अगर आपको गेहूं मिलता है तो। दोस्तों इसके लिए आपको एक एसएसओ आईडी बनानी होगी। अगर आप आपके भामाशाह कार्ड में जितने भी सदस्य हैं उनमें से किसी की भी एक एसएसओ आईडी होनी चाहिए। अगर आपकी एसएसओ आईडी नहीं बनी है तो आप S S O dot Rajasthan dot G O V dot in से एस एस ओ I D बना सकते हैं, अपने आधार कार्ड से एस एस ओ I D बना सकते हैं, अपने भामाशाह कार्ड से एस एस ओ I D बना सकते हैं, आप अपने फेसबुक आईडी या फिर गूगल अकाउंट या फिर ट्विटर अकाउंट से भी एसएसओ आईडी बना सकते हैं। आपको क्लिक करना है रजिस्ट्रेशन। रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करते ही ये सभी ऑप्शन ओपन हो जाएंगे। उसके बाद में मान लीजिए आप चाहते हैं कि आप अपने भामाशाह कार्ड से अपनी एसएसओ आईडी बनाना चाहते हैं तो आपको क्लिक करना है भामाशाह। जैसे ही आप भामाशाह पर क्लिक करते हैं तो आपसे अपने भामाशाह आईडी पूछी जाएगी। आपको टाइप करना है अपनी भामाशाह आईडी या फिर आपके जो रजिस्ट्रेशन नंबर है भामाशाह स्लिप के वो टाइप करना है। उसके बाद में आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करते ही दोस्तों आपको भामाशाह कार्ड में जितने भी मेंबर ऐड हैं उनमें से एक मेंबर को आपको सिलेक्ट करना है जिसका आप एसएसओ आईडी बनाना चाहते हैं। उस पर आपको सिलेक्ट करते ही आपके मोबाइल पर ओटीपी आएगा। उसके बाद में ओटीपी से आपको वेरीफाई करना है। आपको नेक्स्ट नेक्स्ट पर क्लिक करते रहना है। उसके बाद में आपको अपने एसएसओ आईडी के पासवर्ड लेना है। पासवर्ड आप अपने अनुसार ले सकते हैं, जो आपको अच्छा लगे, जो आपको याद रहे वही पासवर्ड आप टाइप करें। दोस्तों एसएसओ आईडी बनाने के बाद में आपको अपनी अपडेट प्रोफाइल पर क्लिक करना है। जैसे ही आप अपडेट प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे तो आपके एड्रेस, आपके मोबाइल नंबर, आपके भामाशाह नंबर, आपके आधार नंबर आपको अपडेट करने होंगे। अगर आप भामाशाह नंबर अपडेट नहीं करेंगे इस योजना का लाभ नहीं ले पाएंगे। आपको अपनी प्रोफाइल में भामाशाह नंबर है उसे अपडेट करना होगा। दोस्तों साथ में भी आपको अपने मोबाइल नंबर है, मोबाइल नंबर को भी अपडेट करना होगा। दोस्तों अगर आप एसएसओ आईडी अपने भामाशाह नंबर से या फिर भामाशाह आईडी से बनाते हैं तो आपको अपने भामाशाह नंबर अपडेट नहीं करना है, वो ऑटोमेटिक यहाँ पर ऐड होंगे। उसमें आपको अपने मोबाइल नंबर और आधार नंबर अपडेट करना होता है, वो आप अपडेट कीजिए। अपडेट करने के बाद में ही आप इसमें एसएसओ पर साइन इन हो पाएंगे, ऐप इंस्टॉल कर पाएंगे। सक्सेसफुल आप ऐप इंस्टॉल अपनी प्रोफाइल में भामाशाह नंबर अपडेट करने पर ही हो पाएंगे। तो दोस्तों आप अपनी प्रोफाइल में अपने Bhamashah number, Aadhaar number, mobile number, अपना एड्रेस है वो संपूर्ण अपडेट कर लें। उसके बाद में दोस्तों आप अपनी डैशबोर्ड पर देखेंगे तो भामाशाह योजना का ऐप आपको मिल जाएगा। इस पर आपको क्लिक करना है। इसकी मदद से आपको देखना होगा कि आपके एनएफएसए में यस है या नो है, हाँ या ना लिखा हुआ है। तो दोस्तों अगर आपके नहीं लिखा हुआ है दोस्तों यहाँ पर आपको हाँ करवाना होगा। हाँ करवाने के लिए आपको अपनी पंचायत समिति से संपर्क करना होगा। वहां पर आपको एक एप्लीकेशन लगाना होगा, एक अपील लगानी होगी कि हमें गेहूं मिलता है लेकिन फिर भी हमारे भामाशाह कार्ड में एनएफएसए में नहीं आ रहा है। तो आपको यहाँ पर अगर हाँ सिर्फ है वो अपनी पंचायत समिति से ही करवा सकते हैं आप, किसी भी ई मित्र से नहीं होगा। तो यहाँ पर आपके एनएफएसए में हाँ होना जरूरी है। इसका मतलब यही है कि आपको राशन मिलता है, हाँ। और दोस्तों भामाशाह डिजिटल परिवार योजना के अंतर्गत आपको पहली किस्त है, इसकी कोई लिमिट नहीं है, डेट नहीं है, लास्ट डेट नहीं है। राजस्थान सरकार उन सभी परिवार को देगी जिनको गेहूं मिलता है, राशन मिलता है, उन सभी परिवारों को हजार रुपए देगी। पहली किस्त है वो पांच सौ रुपए ऑटोमेटिक आपके अकाउंट में आएगी, भामाशाह मुखिया के अकाउंट में आएगी। तो आप अपने भामाशाह मुखिया का अकाउंट है वो अगर क्लोज है तो उसे रीओपन करवा लें, या फिर अपडेट नहीं है तो उसे अपडेट करवा लें। उसके बाद में दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि जियो में इंस्टॉल करना है या फिर आप चाहते हैं कि अपने पास एंड्रॉयड मोबाइल है उसमें आप ऐप इंस्टॉल करना चाहते हैं तो वो कौन सा ऐप इंस्टॉल करेंगे। दोस्तों हम सबसे पहले आपको बता देते हैं Jio मोबाइल में आपको कौन सा ऐप इंस्टॉल करना होगा और आपको किस तरह से उसमें साइन इन होना है। तो दोस्तों आपके अपने Jio मोबाइल में जियो स्टोर में जियो स्टोर में आपको भामाशाह ऐप मिल जाएगा। आपको भामाशाह ऐप को डाउनलोड करना है, उसके बाद में उसे इंस्टॉल करना है। दोस्तों इंस्टॉल करने के बाद में आपके सामने इस तरह से भामाशाह योजना इस तरह से ऐप आ जाएंगे, चार पांच डिटेल डालनी होगी। आपको क्लिक करना है साइन इन। साइन इन पर क्लिक करते ही आपसे एसएसओ आईडी और पासवर्ड पूछा जाएगा। यहाँ पर आपको अपनी एसएसओ आईडी लगानी है, पासवर्ड लगाना है और लॉगिन हो जाना है। लॉगिन होते ही दोस्तों आप आपके Jio मोबाइल का बैनर है उस पर बैनर चेंज हो जाएगा। वहां पर लिखा हुआ भामाशाह डिजिटल परिवार योजना को, इसका मतलब है कि आपने सक्सेसफुल साइन इन कर लिया है। साइन इन करते ही दोस्तों आपको एक और फायदा हो जाएगा, आपके भामाशाह कार्ड में मुखिया के मोबाइल नंबर अगर अपडेट नहीं है तो आपके जियो वाले मोबाइल नंबर ऑटोमेटिक अपडेट हो जाएंगे।
तो आपको अपने मुखिया के, भामाशाह मुखिया के मोबाइल नंबर अगर आप अपडेट नहीं कर पा, पा रहे हैं तो आपके ऑटोमेटिक जियो के मोबाइल अपडेट हो जाएंगे। तो इस तरह से आपके मोबाइल नंबर भी अपडेट हो जाएंगे, आपके जियो मोबाइल में ऐप इंस्टॉल भी हो जाएगा। भामाशाह ऐप आपको इंस्टॉल करना है, उसमें आपको साइन इन करना है। साइन इन करते ही आपको दूसरी किस्त है वो लगभग 15-20 दिन के अंदर मिल जाएगी। और दोस्तों हम इंपॉर्टेंट जानकारी बता देते हैं, जिस भाई का एनएफएसए में नहीं जुड़ा हुआ है, जिनको राशन नहीं मिलता है, वो मोबाइल खरीद सकते हैं, लेकिन उनको हजार रुपए नहीं मिलेंगे। अगर आपको दुकानदार बोलता है कि हजार रुपए आपको मिल जाएंगे तो उनको सिर्फ मोबाइल बेचने से मतलब है, आपके हजार रुपए आए या ना आए उनकी कोई गारंटी नहीं होती है। इसलिए दोस्तों अगर आपको गेहूं मिलता है तभी आपको हजार रुपए मिलेंगे। इसलिए दोस्तों अगर आप चाहे तो मोबाइल खरीद सकते हैं, अगर आप नहीं चाहे तो नहीं खरीद सकते हैं। आपको पहली किस्त ऑटोमेटिक मिलेगी, दूसरी किस्त है वो ऐप इंस्टॉल करने पर मिलेगी। और अब हम बात करते हैं आप अपने एंड्रॉयड मोबाइल में कौन सा ऐप इंस्टॉल करेंगे। दोस्तों आपके पास किसी भी कंपनी का एंड्रॉयड मोबाइल है, उसमें आपके प्ले स्टोर में सर्च करना है राजस्थान संपर्क। राजस्थान संपर्क आप सभी देख सकते हैं, इस तरह से आपको एक ऐप मिलेगा, आपको इसे डाउनलोड करना है, इंस्टॉल करना है। उसके बाद में आपको ओपन करना है। ओपन करते ही दोस्तों आपको एसएसओ लॉगिन करना है। जैसे ही आप एसएसओ लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो आपसे ईएमआई नंबर आपके मोबाइल के वो ऑटोमेटिक उठा लेगा, यहाँ से ऑटोमेटिक आ जाएंगे। उसके बाद में आपके भामाशाह में जो नंबर ऐड है वही मोबाइल नंबर आपको टाइप करना है। टाइप करते ही दोस्तों आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपके पास मैसेज आएगा, सफलतापूर्वक सत्यापित, आपका मोबाइल नंबर भामाशाह के साथ सत्यापित है, अब आप दूसरी किस्त के पात्र हैं। तो आपको ठीक पर क्लिक करना है। दोस्तों आप ये सब देख सकते हैं, ये प्रूफ के साथ मैंने किया है और इस तरह से दूसरी किस्त है आप ले सकते हैं। दोस्तों आपको राजस्थान संपर्क ऐप है, इसे अनइंस्टॉल नहीं करना है। जब तक आपकी दूसरी किस्त नहीं आए तब तक आपको इसे अनइंस्टॉल नहीं करना है। वैसे दोस्तों ये ऐप है राजस्थान गवर्नमेंट का है, तो आप इस ऐप की मदद से राजस्थान गवर्नमेंट के किसी भी डिपार्टमेंट की शिकायत कर सकते हैं, अपनी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। आपको इसे अनइंस्टॉल कर नहीं करना है। अगर आपने इसे अनइंस्टॉल कर दिया तो आपके मोबाइल नंबर के ईएमआई नंबर है वो एक बार ही रजिस्ट्रेशन होंगे, दोबारा से नहीं होंगे। अगर आप इसे अनइंस्टॉल करने के बाद इसे दोबारा से इंस्टॉल करते हैं तो आपको ऑलरेडी बताएगा कि आपके ईएमआई नंबर है वो गलत है या फिर आपने पहले से इंस्टॉल कर रखा है, तो आप इसे दोबारा से लॉगिन नहीं हो पाएंगे। इसलिए दोस्तों आपको इसे अनइंस्टॉल नहीं करना है, आपको इसे कम से कम 2-3 महीने इंस्टॉल रखना है। उसके बाद में अगर आप चाहें तो इसे अनइंस्टॉल कर सकते हैं, लेकिन आपको इसे अनइंस्टॉल नहीं करना है क्योंकि ये राजस्थान गवर्नमेंट का ऐप है, आपके आगे भविष्य में भी काम आएगा।
और अब हम आपको बता देते हैं एसएसओ आईडी के फायदे, एसएसओ आईडी से आप कौन-कौन से अपने कार्य कर सकते हैं। दोस्तों आप अपनी एसएसओ आईडी से ई मित्र ले सकते हैं, नॉर्मल जो सिटीजन ई मित्र पर आप काम कर सकते हैं, अपने जाति प्रमाण पत्र मूल निवास बना सकते हैं। दोस्तों जिस तरह से भामाशाह कार्ड इंपॉर्टेंट है, इसी तरह से ये एसएसओ आईडी इंपॉर्टेंट है। आप किसी भी योजना के लिए अप्लाई करें या फिर किसी भी छात्रवृत्ति के लिए अप्लाई करें तो आपको एसएसओ आईडी की जरूरत रहेगी। आपकी एसएसओ आईडी के बिना किसी भी छात्रवृत्ति का फॉर्म अप्लाई नहीं होगा, किसी भी योजना का फॉर्म अप्लाई नहीं होगा। इसलिए दोस्तों आपकी एसएसओ आईडी उतनी इंपॉर्टेंट है जिस तरह से आपका भामाशाह कार्ड जितना इंपॉर्टेंट है। तो आप अपनी एसएसओ आईडी है वो बना लें। अगर राजस्थान गवर्नमेंट में आप किसी भी योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो आप एसएसओ आईडी से ले सकते हैं, आप खुद अप्लाई कर सकते हैं, आपको ई मित्र पर जाने की भी जरूरत नहीं रहेगी। अगर आपके पास एसएसओ आईडी है तो आप राजस्थान गवर्नमेंट की जितनी भी योजनाएं हैं उन सभी में आप खुद बिना पैसे दिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप श्रमिक कार्ड बनाना चाहते हैं तो आप इस एसएसओ आईडी से श्रमिक कार्ड बना सकते हैं। दोस्तों अगर आप बेरोजगारी भत्ता का फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो इस एसएसओ आईडी से आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों राजस्थान गवर्नमेंट में अगर आप किसी भी योजना का फॉर्म अप्लाई करते हैं तो आपके पास एसएसओ आईडी होना जरूरी है। अगर आप ई मित्र पर जाकर कोई भी फॉर्म अप्लाई करवाते हैं तो सबसे पहले आपकी एसएसओ आईडी बनाई जाएगी। इसलिए आप अब किसी भी योजना के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास एसएसओ आईडी होना जरूरी है। तो दोस्तों ये तो थी आप सभी के लिए दोस्तों ये तो था आज का हमारा वीडियो भामाशाह डिजिटल परिवार योजना के तहत अगर आपको दूसरी किस्त नहीं मिली तो वो क्यों नहीं मिली और आप किस तरह से अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपकी अगर आपको पहली किस्त नहीं मिली तो क्यों नहीं मिली, आपको क्या करना है और दूसरी किस्त के लिए आपने आपको कौन सा ऐप इंस्टॉल करना है और आपकी एसएसओ आईडी से आप कौन कौन सी योजनाओं का लाभ ले सकते हैं और आपके एसएसओ आईडी है वो कितने इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में हमने आपको डिटेल में बताया। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हमारी तरफ से आपको तुरंत रिप्लाई किया जाएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। Thanks for watching. आपका दिन शुभ हो।